Hello friends, this problem is straight from Angry Birds. जो गेम है ना एंग्री बर्ड्स, उसका प्रॉब्लम है। ये आपके पास एक एंग्री बर्ड है जो कि इस पिग को किल करना चाहती है। तो इसके लिए हमें डिस्टेंसेस दे रखे हैं ट्वेंटी मीटर्स और टेन मीटर्स, और इस एंग्री बर्ड को हमने फायर किया है फोर्टी मीटर पर सेकेंड से at an angle sixty degree with horizontal. हमसे पूछा गया है कि how long does this pig has to live, इसके पास जिंदा रहने के लिए कितना वक्त है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हो, बोल सकते हो ये जो एंग्री बर्ड है इसकी वेलोसिटी के कंपोनेंट्स क्या हैं। इसकी वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है forty cos sixty degree, that is twenty metres per second, और वर्टिकल कंपोनेंट है forty sine sixty degree, that is twenty root three metres per second. तो हमने वेलोसिटी के कंपोनेंट कर लिए। हमें एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट पता है, तो अगर हम एक्स डायरेक्शन की इक्वेशन लिखें तो एक्स डायरेक्शन में displacement is equal to twenty metres और वेलोसिटी अलोंग एक्स डायरेक्शन तो कांस्टेंट होगा क्योंकि सारा एक्सेलरेशन वाई डायरेक्शन में है, एक्स मतलब हॉरिजॉन्टल। तो वेलोसिटी अलोंग एक्स डायरेक्शन कितना है, ये है आपका ट्वेंटी मीटर्स पर सेकेंड। तो यहाँ से आप आसानी से लिख सकते हो displacement is equal to velocity into time, displacement along x is equal to velocity along x into time. This implies twenty equals to twenty t, this implies time is equal to one second. Now many students arrive at this answer and say एक सेकंड के बाद ये पिग मर जाएगा। पर आपको ये भी तो चेक करना होगा कि आपका एम सही है कि गलत है। तो एम सही चेक करने के लिए आपको वाई डायरेक्शन की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। तो वाई डायरेक्शन में अगर हम बात करें तो इसकी वेलोसिटी है u y is equal to twenty root three metre per second, acceleration है minus g that is minus ten metre per second square. Time हम निकाल ही चुके हैं, वन सेकेंड है, तो डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई डायरेक्शन भी निकाल सकते हैं। अब अगर यहाँ पर हम s is equal to u t plus half a t square apply करें तो हमारा आंसर आएगा displacement along y direction is equal to u t twenty root three into one, twenty root three plus half a t square, acceleration negative है, हाफ ए मतलब minus five into t square that is one. So displacement along y direction आपका हो गया twenty into root three minus one minus five.
ये क्लियरली टेन मीटर्स से ज़्यादा है, इसलिए आपका ये जो एंग्री बर्ड है ये ऊपर से निकल जाएगा, ये पिग को हिट ही नहीं करेगा। इसलिए आपका आंसर क्या होगा क्वेश्चन का, how long does this pig have has to live? The answer is indefinitely, it won't be killed, ये मरेगा ही नहीं। Thank you.